वंदे Purushottam. श्री श्री ठाकुर जी द्वारा एक चोर को सुधारना। श्री श्री ठाकुर जी से एक भक्त श्रद्धेय हरिनंदन प्रसाद ने कहा कि धनबाद से आए जज साहेब के घर में चोरी हो गई है। वे अपने स्त्री के साथ आपका दर्शन हेतु आए हैं एवं डाक बंगला में ठहरे हैं। श्री श्री ठाकुर जी ने कहा कि मेरे विचार से चोरी होना अपनी दुर्बलता है, अपना आभूषण किसी को दे देना अच्छा है। चोरी होने का अर्थ है अलर्टनेस, सतर्कता की कमी है। चोरी होने से मुझे चोर पर मन खराब नहीं होता है, दुख स्वयं पर होता है। एक बार मेरे घर में चोरी हो गई। मैं कुछ दिन बाद सड़क के किनारे कुछ लड़कों से बातचीत के क्रम में कहा कि चोर चोरी नहीं करेगा तो क्या करेगा? उसे भी तो स्त्री बाल बच्चे हैं, उसे भी तो खिलाना है। यदि वह किसी से आधा सेर चावल मांगेगा तो कोई नहीं देगा, इसलिए वह बाध्य होकर चोरी करता है। वह चोर कुछ दूरी पर खड़ा होकर मेरी बातें सुन रहा था। वह बारह बजे रात्रि में मेरे पास आया एवं कहा कि मैंने ही आपके घर में चोरी किया है। मैंने तो इस तरह की बात कभी नहीं सुना था। सभी लोग चोर को बदमाश ही कहते हैं। वह पुनः एक दिन आया एवं कहा कि बाबू, मैंने कुछ सामान बेच दिया है, कुछ थाली बची है, आप उसे रख लीजिए। मैंने कहा कि नहीं, तुम ही रखो, मैं तुमको यह सब दे दिया। वह कुछ भी रखने के लिए तैयार नहीं था। वह कहा कि यदि यह आप नहीं रखेंगे तो मैं आपको नया खरीद कर दूंगा। मैंने कहा कि तुम कहाँ से खरीद कर दोगे? वह कहा कि बाबू, बिना चोरी किए मैं रह नहीं सकता हूँ। मैंने कहा कि तुम अब चोरी नहीं करो, सद्भाव में चलो। वह चला गया। वह बीच बीच में आता जाता था। मैंने कहा कि तुम कैसे चोरी करते हो, मुझे सिखा दोगे? उसने कहा कि बाबू खबरदार, ऐसा काम आप नहीं करेंगे। चौकीदार आपको मेरे साथ देख लेगा तो उसके मन में मेरे प्रति जो भाव है वही भाव आपके प्रति भी हो जाएगा। आप भद्र घर के लड़के हैं। मैंने उसे नहीं छोड़ा एवं बार बार कहा कि तुम मुझे एक बार चोरी करने के लिए ले चलो, मैं देखूंगा कि तुम कैसे चोरी करते हो। वह एक अंधकार की रात्रि में आया एवं चलने के लिए कहा तो मैं उसके साथ चल दिया। रास्ता में चलते चलते मैंने कहा कि तुम अपने घर में सिकल तो दे दिए हो? तो उसने कहा कि नहीं दिया है। दरवाज़ा को बंद कर सिकल देकर आना चाहिए। घर में तुम्हारी स्त्री सोई है, कोई घुसकर चोरी करके ले जाए तो क्या होगा? मैं जानता था कि उसके स्त्री पर एक व्यक्ति की नज़र रहती थी।
यह सुनकर वह अपने घर की तरफ जाने लगा एवं कहा कि आज चोरी नहीं होगी। मैंने कई बार कहा कि चलो एवं चोरी करो, मैं देखूंगा, लेकिन वह बार बार कहता रहा कि आज चोरी नहीं करूंगा। मैं भी उसके पीछे पीछे आ गया। इससे बात समझ में आया कि जो चोरी करता है वह अपना क्षति होने देना नहीं चाहता है। इसके बाद वह चोरी करने नहीं गया। आश्रम में बहुत लोग आते थे, सभी लोगों के पास रुपया पैसा रहता था, लेकिन कभी उसने कुछ नहीं चुराया एवं आश्रम में रहने लगा। दीप रक्षी चतुर्थ खंड पृष्ठ संख्या बारह, दिनांक नौ तीन उन्नीस सौ अंठावन। जय गुरु।